असलाम अलेकुम मेरा नाम यासर फर्जन है और मैं माइक्रोसाल सर्टिपार्ट रिप्रेश्टनल हूँ आज के हम नोग फाइज मिनट टिप के मज़र जो है वो स्को सर्वर का डेट टाइम का फंक्शन गेट डेट का फंक्शन जो है वो डिसकस करने जा रहे हैं बेसिकली गेट का फंक्शन जो है वो आपको डेट और टाइम की वैल्यू देता है उस सर्वर पे जिस सर्वर के उपर आप इसकी गेट डेट के फंक्शन की चुड़ी चलाते हैं तो इसको लिखने का तरीका बड़ा सदस है आप सिम्पल डेकर स्वर्शं का फंक्शन का नाम लिखेंगे उसाहत के इस सोब चला कर देखके और यह अपको यहां पे वो डेट लेरा है और डेट के जो है वो सबसे पहले आपको year दे रहा है उसके बात month दे रहा है उसके बात date in itself जो उस महीने की date है वो दे रहा है उसके बाद जो सेकंड पार्ट है उसके उसमें वो time की value दे रहा है अब time की value जो है वो इस वक्त 12 बच्च के 19 और 11 second है और साथ जो है वो 100 यहनी के millisecond का भी हिसाब दे रहा है इसवर क्योंके यह local machine के उपर मेरा SQL server रिस्टॉर्ड है तो इसवर जो मेरी machine का time है यह basically वो दिखा रहा है ठीक है और अगर मैं इसको दुबारा से चलाओ इस क्यूरी को अब यह time factor जो है 590 millisecond की दे रहा है अभी हम फर्दर भी इसके get data function को मुश्ट लीकों से format कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हम लोग अगली tips के उपर emphasize करेंगे hopefully आपको यह video पसंद आएगी यह tip आपको लिए फाइदे मन होगी प्रीज इसको share करें thank you